सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी anganwadi वर्कर्स का poshan tracker ऐप की एक और महत्वपूर्ण वीडियो में। तो बहनों, जैसा कि poshan tracker ऐप में Stock Register को लेकर जो अपडेट आई है उसके बारे में आज हम लोग समझने वाले हैं कि Stock Register क्या है और Stock Register में आप लोगों को जो पैकेट्स का ऑप्शन देखने को मिल रहा है तो वो पैकेट्स क्या है, तो उसके बारे में भी हम लोग पूरा पूरा जानेंगे। तो आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाली है। Stock Register को लेकर काफ़ी सारे क्वेश्चन भी आ रहे थे कि Stock Register क्या है, कैसे इसको भरना है। तो चलिए इसके बारे में आपको पूरी डिटेल्स में समझाते हैं और साथ ही साथ मैं आपको वीडियो के शुरुआत में ही बोल दे रहा हूँ कि आप लोग Stock Register को अपडेट जल्दीबाजी में ना करें, इसके बारे में पूरा पूरा समझ लें कि Stock Register क्या है, इसका नियम क्या है, उसके बाद ही आप लोग poshan tracker ऐप में जो Stock Register है उसको अपडेट कीजिएगा। ठीक है, ये न्यू अपडेट आया हुआ है, अभी आप लोगों को जल्दीबाजी नहीं करनी है। तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है कि poshan tracker ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे जो Stock Register का ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे तो आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे Stock Register 2024, यानी कि इसी मंथ से ये stock register poshan tracker app में अपडेट आया है और इसी मंथ का यहाँ पे डेटा आप लोगों को देखने को मिल रहा है। ठीक है, यहाँ पे thr और HCM दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, जैसे कि टेक होम राशन और, और HCM जो 3 से 6 साल के बच्चों को हम लोग देते हैं हॉट कुक मील उसके बारे में है, और टी, और thr जिन लाभार्थियों को देते हैं उसके बारे में यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि कौन-कौन से ऐसे लाभार्थी हैं जिनको हम लोग thr देते हैं, उसकी लिस्ट यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे। ठीक है, यहाँ पे बेनिफिशरी टाइप आप देखेंगे तो कौन-कौन से लाभार्थी को thr दिया जाता है। तो यहाँ पे देखिए pregnant women, lactating mother, children और same children, underweight children, adolescent girls. यहाँ पे जो हाइड किया गया है 3 वर्ष से 6 वर्ष के जो बच्चे हैं उनको हम लोग thr नहीं देते हैं, इसलिए यहाँ पे ना का ऑप्शन दिया गया है। इन बच्चों का जो डिटेल्स भरना है वो हॉट कुक मील यानी HCM जिन बच्चों को देते हैं जो anganwadi केंद्र पे आते हैं, स्कूल पूर्व शिक्षा लेते हैं और उनको खाना वाना खिलाया जाता है, तो उसका जो डिटेल्स है वो यहाँ पे HCM वाले में भरना है। तो अभी फ़िलहाल हम लोग thr के बारे में पूरा पूरा समझ लेते हैं, इसका नियम क्या है। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके स्टॉक रिक्वायर्ड की जो पैकेट्स है यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रहा है कि कितने लाभार्थी अभी आप लोगों के poshan tracker ऐप में रजिस्टर हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम बेनिफिशरी वाले पे क्लिक करेंगे और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि poshan tracker ऐप में आप लोगों को जो पोषाहार की राशि या पैकेट्स वगैरह जो मिलते हैं वो लाभार्थियों के अनुसार मिलते हैं। यहाँ पे जिन लाभार्थियों को thr दिया जाता है वो प्रेग्नेंट वुमेन और लैक्टेटिंग मदर। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि कम से कम 8 लाभार्थी को हम लोग को पोषाहार के रूप में जो पैसा वगैरह मिलता है वो जो गर्भवती महिला है वो 8 होनी चाहिए और लैक्टेटिंग मदर भी हमें 8 होनी चाहिए। तो इस प्रकार से 8-8 करके जो, अ, लाभार्थी हैं उनके लिए हमें पोषाहार की राशि हो या पैकेट्स हो वो चीज़ें हमें मिलती है।
ठीक है। और यहाँ पे जो बच्चे हैं वो बच्चों को कम से कम 40 बच्चों को जो पोषाहार है वो मिलता है। कहीं कहीं पे 25 बच्चे के लिए पोषाहार मिलता है, कहीं पे 20 बच्चों को पोषाहार मिलता है, कहीं पे 22 बच्चों का पोषाहार मिलता है। तो इस प्रकार से जो अलग-अलग राज्य हैं, अलग-अलग परियोजनाएं हैं, उनको यहाँ पे इस प्रकार से जो है कि उनको पोषाहार की राशि दी जाती है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आते हैं, जो Stock Register वाला ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे ये अपडेट करना है कि हमारे poshan tracker ऐप में कितने लाभार्थी हैं और कितनों को हमें पोषाहार चाहिए, उसके हिसाब से आप लोगों को यहाँ पे जो स्टॉक है वो मेंटेन करना है, ठीक है। अभी देखिए हमने आपको वहाँ पे दिखाया कि 9 प्रेग्नेंट वुमेन है, 8 लैक्टेटिंग मदर है, और यहाँ पे देख, देख पा रहे हैं कि 5 प्रेग्नेंट वुमेन का जो है डेटा शो कर रहा है, यहाँ पे 12 लैक्टेटिंग मदर का डेटा हो रहा है। तो यहाँ पे बग के कारण इस प्रकार से देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पे प्लस वाले पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं add T H R stock receive, यानी कि आपके poshan tracker ऐप में जो लाभार्थी लाभ लेने वाले हैं वो कितने हैं, किन कितने लोगों के लिए आपको जो पोषाहार है वो रिसीव करना है, उसके लिए यहाँ पे पैकेट्स का ऑप्शन दिया गया है। जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं कि पैकेट्स यानी कि जो भी पोषाहार वगैरह मिलता है उसको हम लोग पैकेट्स बना के पैकेट्स के रूप में जो लाभार्थी हैं उनको वहाँ पे प्रोवाइड कराते हैं, तो उसी का यहाँ पे पैकेट्स दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या करनी है कि जो लाभार्थी आपके लाभ लेने वाले हैं वो कितने हैं poshan tracker ऐप में, तो यहाँ पे देख सकते हैं कम से कम 8 लाभार्थियों को आपको जो पोषाहार है वो दिया जाता है, और जो लैक्टेटिंग मदर है उनको भी 8 दिया जाता है। तो यहाँ पे 8 8 सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे जो बच्चे हैं कितने बच्चों को आपको पोषाहार मिलता है उसके हिसाब से आपको यहाँ पे संख्या दर्ज करनी है। कहीं पे 30 मिलते हैं, कहीं पे 22 मिलते हैं, कहीं पे 25 बच्चों का मिलता है। तो जिस हिसाब से आपके परियोजना में आपको राशि दी जाती है उस हिसाब से आप यहाँ पे जो संख्या है वो दर्ज करेंगे, ठीक है। यहाँ पे 40 बच्चे को हम सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद सेम चिल्ड्रन के लिए अगर मिलता है तो आप लोग यहाँ पे डालेंगे, अंडरवेट चिल्ड्रन के लिए आपको यहाँ पे मिलता है तो डालेंगे। कुल लाभार्थियों की संख्या आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे डेट पे क्लिक करना है, किस डेट को आप लोगों को जो पोषाहार वगैरह रिसीव हुआ है उसका डेट आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है। जैसे कि मान लीजिए 11 तारीख को आपको पोषाहार रिसीव हुआ है तो यहाँ पे 11 का डेट डालेंगे और यहाँ पे ऐड स्टॉक पे क्लिक कर देंगे, यानी कि इतने लाभार्थियों का आपको पोषाहार मिल चुका है। उसके बाद जब आप पैकेट्स वितरण करेंगे उसका डिटेल्स आप लोगों को अलग से भरने का जो ऑप्शन है यहाँ पे दिया जाएगा। फिलहाल अभी हमारे परियोजना में जो है कि पोषाहार की राशि वगैरह नहीं मिली है, तो इसलिए हम यहाँ पे ऐड स्टॉक पे क्लिक नहीं कर रहे हैं। अगर आपके परियोजना में राशि मिल चुकी है तो इस हिसाब से आप लोग अपने अनुसार देख के कि कितने लाभार्थी को आप लोगों का पोषाहार मिलता है उसके हिसाब से आप लोग यहाँ पे जो है कि यहाँ पे संख्या दर्ज करके ऐड स्टॉक पर क्लिक कर सकते हैं। तो फिलहाल आप लोगों को जल्दीबाजी नहीं करना है, इसके बारे में पूरा पूरा समझ लेना है। अभी समय है, ये नया अपडेट है, अभी आप लोगों को इसमें बहुत चीज़ें सीखने को मिलेगी, बहुत चीज़ें नई देखने को मिलेगी। तो इस प्रकार से अभी आप लोगों का poshan tracker ऐप में ये Stock Register काम करने वाला है। तो I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके अन्य anganwadi बहनों तक शेयर कर दीजिएगा। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।